हाई करे बार ले तहरा कट दी हुन्निया हो तेरी शट नाल दी लेगे रख दी चुन्निया हाई सुटा दी जद तैला लाके तर दिया फेर योस विले तेनु याद कमल या कर दिया ताइमस पंचाब के शो गोल्डन टॉक्स वी शिप्रा में सारे लुधियान वी इसका बहुत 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 वेलकम आज हम पहुंचे हैं लुधियाना के बर्बन प्रोडवे में और हमारे साथ बहुत ही गौर्जेस तैलेंटेट सिंगर बैटे मैं मिस इंदर कॉर तो ज्या से पहले हम चाहते कि अपनी इंट्रव्यू स्टार्ट करने से पहले आप अपने किसी भी सौंग की लाइन समारे वीवर्स को सुनाइए ओके जी मेरा गाणा ऐसी देशी सिरे था ते मैं अधियां दोख लाइना सुना रही हूं पूरे जैरी डिसकवरी दे सपनाल दे नियो राफन लतने साली अीडिल दानिम भी सूंगी अदे पर फृफ शीरे द श्यार्वर्स कब शाएं साथ आप शबने स्ट्रव्य इसके बारे में कुछ पताई है बाई बर्थ ता बिल्कुल भी नहीं मैं प्लस टू चुसी थे गाना ऐसी बंटी बैंस पाजिनल जैनी जॉल दा सब पांदा पुल एक अपवे मेरी गुट उससे पहले आपने कभी स्कूल टाइम में सिंगिंग ने की हुई टो इसलिए वहीं से स्टाट हुआ प्लस टू में मनलब प्लस टू दे विच मैं पहला गाना मदलब अपने पापा नू किया कि मैंनो मैं घाना करना मैं ओव कुडी ता गाना सुनेया से मिन बहुत वधिया लग या ते फिर ओधो ता टायप होया ते बंटी बैंस पाजिनल त तो ट्रेइनिंग किस से लिए अपने सिंगिंग की? सच पता हूं तो किसी से भी निली, गोड गिफ्ट है, बाकी मैं अप खुद रियाज करके अपना सेट कर रही हैं सारा तो मैं बहुत ही अच्छी बात है, विदाव ट्रेइनिंग आप उन स्क्रीन इतने अच्छे सॉंग दे रहे हैं इंडस्ट्री को तो एक चीज और मैं हमने जैसे सुने हैं आपकी 2015 में फर्स्ट अलबम आई थी और वो था आपके तेरी शर्ट दे नाल दी चुननी तो वो भी बहुत हीट हुआ था बहुत एप्रिसेशन मिला था उसको तो उसकी प्लीज कुछ लाइन समय सुनाईए हाई करे बार ले तहरा कट दी हुनिया हो तेरी शर्ट नाल दी लेगे रख दी चुनिया हाई सुटा दी जद तैला लाके तर दिया फिर योस विडे तेनु याद कमलया कर दिया वाओ मैं विदाओ ट्रेनिंग तो शायद ही यह ओंसिन कोई बिलीव नहीं करेगा कि और ब्लेस बीटिफुल वॉइस तो मैं एक चीज और यह जैसे आपका फ्रेंड सर्कल आप इतने स्टैप आप कर चुके हैं इतने अच्छे अच्छे म्यूजिक दे रहे हैं तो जो आपका फ्रेंड सर्कल है वो आपको कैसे मतलब एक पुश अप करता है कैसे उनका रियक्शन रहता है कि आप आज इतना स्टैप आउट कर चुके अपनी लाइफ में अगर सच बहूं तो म बहुत खुश होता है मुझे उनका कुछ रियक्शन चेंज हुआ आपकी इतनी सक्सेस देखकर रियक्शन बस वही कहते है तू मेहनत कर बहुत आगे जाएगी बस टिपस देते रहते हैं ऐसे करना चाहिए तो जैसे करना चाहिए बस तो मैम आपका फेमर्स सिंगर कॉन है पंजाबी इंडस्ट्री में मुझे बहुत अच्छा गाते हैं तो उनकी गाई की मुझे बहुत अच्छी लगती है एक चीज मैं महुत बताईए जैसे हम पहले का म्यूजिक सुनते होते थे पहले के टाइम पे तो आपको कहीं नहीं लगता कि कुछ मीनिंग्फुल सॉंग बनते थे बट आजकल थोड़ा सा डिफरेंस आ चुक है थोड़ा सा चेंज आ चुक है सिंगिंग लाइन में मेरे हिसाब से वैसे कोई गल्त गल नहीं है क्योंकि जिद्धा जनरेशन चेंज हो रही है लोग के वी नमा सुनन मलब पराणा था सबने सुने ही होया पर मेरे हि सब्सक्राइavier ऑंट चल रहे हैंता जिद्धा ट्रेंड अग्गे कुछ को ट्रेंड एगा होर चेंज होड़े 270 that अधी चेंजिशन के साछी नंते रहने चाहिं एाक के हुन सारे जिद्दा पराणे ओंदे सी गाने और सारे थोड़ा थोड़ा पराणे ट्रेंट वाल वापस जा रहे ने हां जी हां जी तो वदिया मैंनो वदिया लगदे पंजाबी गाने पराणे मैं भी सॉन दिया बहुत सॉन दिया एक चीज़ मैं बदाये जैसे हम देखते हैं कि acting line में भी कहीं कॉंपिटिशन चलता रहता है तो आपको लगते हैं सिंगिंग लाइन में भी ऐसा कोई काम कर रही हूं तो मुझे मुझे अपने आपको कैसे निखारना आपने आपको कैसे आगे लेके जाना तो मैं उस पर ज्यादा वर्क आउट करती हूं बिजाए यह सोचने कि कि वह क्या गर रहा है यह क्या मैं सोचल मीडिया पर पहले बहुत कम थी तो अभी मैं रिसेंट अभी एक्टिव हुई हैं इंस्ट्रेग्राम पर वैसे मैं फेस्बुक बिल्कुल भी यूज नहीं करती हैं तो मैं एक चीज़ हमें बताइए कि जैसे कहीं ना कहीं हम देखते हैं जैसे बॉलिवूड इंड़स्री में मीटू का कंसेप्ट आया था बहुत जादा कॉंट् मेडिया पर बहुत जादा एक इशू बना हुआ है आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे पहले तो शेहनाज मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है मुझे ऐसा लगता है कि यह चीज इतनी ज्यादा मतलब इसका इशू नहीं बनना चाहिए है जद्धा के अजकल मैं देख रही हैं हिमांची खुराना शेहनाज अपस्ट एक दुझे नों आमों समनी जवाब दे रहे ने ओ इद्धा ओ इद्धा ओ इद्धा तो मेरे ही सामनाल कोई पर्सनल होना नो इद्धा गाल नी करनी चाहिए दी ओवी मीडिया दे सामने या किद्धा भी है चलो थड़ा पर्सनल मैटर है तो उसी आप पस्ट सॉट आउट करो इद्धा कदे स्नैप्चैट पाती कदे इंस्टरग्राम पाता जिन्ना तो सी कहन मैंने किया कि आप पॉलीवर्ट इंडस्ट्री में मूविस के लिए आप आगे जाएं बिल्कुल मैंनू सिंगिंग नालो किते ना किते बहुत ज्यादा शाहूं कि एक्टिंग दा भी है तो एक्टिंग दा कीड़ा था बहुत है सोचा हाया कि बहुत फिल्मां बहुत करनी पूल इंट्रेस्ट इसमें भी आप फूल फूल इंट्रेस्ट फूल एक्टिंग तब पैरेंट्स ने आपको पुश अप किया तो आप डेफिनेटली जाना जाएंगे एक्टिंग लाइन में बी पैरेंट्स मैंनों बहुत ज्यादा स्पोर्ट कर देने उना नू बस अब कोई कुछ भी घंदा त्यानना दे असी तेरे नाला बस होर किसे दी कोई टेंचन नहीं आपके कोई ऐसा सॉंग जो आपने खुद गाया और वो आपके सबसे ज़्यादा एक आपके हर्ट के करीब रहा हो बहुत टैचिंग सॉंग जो आपको बहुत अच्छा लगता है वह को आप प्लीज ऑन स्क्रिन सुनाइए वैसे हले तक मेरा कोई सैड या रोमेंटिक गाना आया नहीं है मेरे ज्यादा तर चक में गाने है ने तो मैम वही हमारी पंजाबी इंडस्ट्री या हमारे व्यूवर्स की लाइकिंग से जो आज यहां का यूथ लाइक करता है मेरा गाना ऐसी ना चाल अचालडा बहुत पसंद किता सी सार्या ने थे बाठविरे ने लिख यां सिन्रिंदर बात्विरे ने में वान ओफ मा फेवर्य राइटर एंड अट बहुत पसंद के अनला दा गाना ते मेरा यूथ यहां पिल्स ले सकसे सबाध बठावाला ता है आच तो यह थे हमारे साथ वेरी टलेंटेट, वेरी ब्यूटिफुल आंड यंग फीमेल सिंगर मिस इंदरकॉर्ट, जिन्होंने हमसे शियर की अपनी कुछ good memories, अपनी musical journey के बारे में उन्होंने हमसे शियर किया और उन्होंने यह भी बताया कि वो एक्टिंग लाइन में भी काफे इंटरस्ट रखते हैं तो keep supporting हर उन्हें धेर सारा प्यार दीजिए ताकि वो आपके लिए बहुत सारे beautiful songs लेकर आएं कैमरामेन आमन दीब के साथ शिप्रापसरीजा टाइमस पंजाब टीवी